नमस्कार मैं जे पी आदर फ्रों भारत हूंस आज आपके लिए एल टाइप का फ्लैट लाया हूँ कॉर्णर फ्लैट नब्वे गज का फ्लैट वह भी नवादा मैटर से हाटली 400-500 मिटर की दूरी पे फ्लैट जो है वो रेजिस्ट्री का है फ्री होल्ड का है इस पे आप 85- 90% तक आपको हम लोन मिल जाएगा और फ्लैट की सबसे बड़ी खासियत यह है कि विद्टू बालकनी है और तीनों कमरे नेचुरल लाइट में है अस्पेसियस फ्लैट है नब्वे गज का तो चली अभी खाते हैं आपको आप देख पा रहे हैं लिविंग एरिया में तीनो तरफ से सोफा लग सकता है बीच में टेबल लग सकता है आपका और डाइनिंग का स्पेस सेपरेट उदर है बहुत ही खुबसूरत वाल पेपर लगा हुए है 3D वाल पेपर है फैंसी वाल पेपर बहुत अच्छा लग रहा है लिविंग एरिया में ही आप देख पा रहे हो बहुत कम फ्लैटों में ऐसा है कि आपको सेपरेट डाइनिंग का स्पेस आ रहा है बहुत इफैंसी वाल पेपर यह टीवी पैनल लगा हुआ है बीत स्टोरेज है और काफी अच्छा लूक लग रहा है छोटी छोटी काम की हुई है लेकिन बहुत अच्छा लग रहा है यह कि अच्छा लगा है कि अंच्छा लगा है झाल झाल आपका किचन आता है किचन है यह मौडूलर किचन है यहां पर चिमनी के लिए प्रोविजन दिया हुआ है चिमनी यहां पर लगेगा जिसका की पाइप वहां पर चला जाएगा सारा मौडूलर किचन है झाल झाल यहां आता है जिलर रगेख getting यह हमारा पहला बेड्रूम हम आपको दिखा रहे हैं इजी यह भी बेड्रूम बिल्कुल कम्प्लीट तेयार है बहुत ही फैंसी वाल पेपर लगा हुआ है और स्पेस इतना है कि बड़े से बड़ा बेड आपका लग जाएगा और सबसे बड़ी खासियत यह है कि इसमें वुडेंबर्ग बहुत अच्छा किया हुआ है एक बड़ दिखाईए एक बार दिखाईए झाल पर बेड़ दिखाईए साथ में ड्रेसिंग का भी option दिया हुआ है और LED पैनल भी आपका बना हुआ मिल रहा है तो आपके पास storage भी है TV के लिए वेवस्था भी है और ड्रेसिंग के लिए वेवस्था है अब बेड्रूम से पहले यहां पर यह हमारा common toilet है जो अभी तयार हो रहा है कि आपको हर्ची चम्प्लीट करके देंगो वैसे बाइदेवेड दूसरा बेड्रूम यह भी वेंटिलेटेड है सारे सारे कमरे इसमें वेंटिलेटेड हैं इस इस फ्लाइट में एक बर दिखाईए आप से यहां आपको उसे यहां बर दिखाई यहां यहां वहाँ बर दो अबर्दा इस इस फिस्ट्ट्टाश करुआ हैं पुर्टाब चनले करुआए झाल झाल इस बेड्रूम के साथ मैं अटेज्ट विक कहना का मतलब है यह आपका मास्टर बेड्रूम है और इधर नेचुरल लाइट में आपको विंडो आही रहा है और यहां पे फिर से वाल टू वाल प्रोपर वे में आपको अलमीरा लगा हुआ मिल रहा है आपको तो स्टोरेज का प्रोपर विवस्ता है इस फ्लैट में और हर जगह पे नेचुरल लाइट है कहीं पे भी आपको अंधेरा नहीं मिलेगा अब आधी हम आपको मैं तीसरा फ्लैट दिखाते हैं तीसरे बेड्रूम का यह है कि इसकी भी अपनी सेपरेट बालकनी है एक बाद दिखाए बहुत पूसरात लग रहा है अब दिखाए बाद यह है कि सारे के सारे बेड्रूम बड़े साइज हैं अस्पेसियस हैं और सब नेचुरल लाइट में हैं इसके साथ में भी इसकी अपनी बालकनी है आप देख पा रहे होंगे अभी यह कंप्लीट होने में समय लगेगा ज्यादा नहीं 15 दिन के अंदर में यह कंप्लीट हो जाएगा अब मैं आपको ओवर ओल फ्लैट का नक्सा समझा देता हूं हम इदर से आये थे यह हमारा लीविन एरिया था, जिसमें मैंने आपको बताया कि यहां पर आपका ड्रॉइंग का पर अपर आ रहा है, इधर आपका डाइनीग का उस परेज के साथ में आपका यहां सामने TV पैनल मैंने आपको दिखाया था, से लगा हुआ है, लिविंग अरिया से लगा हुआ ही मैंने आपको सबसे पहले kitchen दिखाया था जो कि modeler kitchen होगा उसके बाद मैंने आपको पहला bedroom यह दिखाया था जिसके साथ मैं अपनी separate इसकी बाल कनी थी जिसको दूसरा bedroom दिखाया था ये इसके साथ भी अपना विंडो है और अस्पेशियस फ्लैट एक ऐसा फ्लैट जिसमें कि आपको ड्रॉइंग डैनिंग दोनों का सेपरेट अस्पेस मिलता है वुडेन वर्प बहुत जबर्जत किया हुआ है तो अबरॉल फ्लैट का नक्सा भी हमने आपको समझा दिया लोकेशन हम आपको ब पसंद आया होगा अगर पसंद आया होगा तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए लाइक करिए और शेयर जरूर करिएगा और प्लीज विजिट जरूर करने आईएगा हमारे ओफिस का नंबर आ रहा होगा आप उसके काल करके आप इनक्वाइरी कर सकते हैं रही बात रेट का तो उसके लिए आप हमें वाट्सप करिएगा जो भी नंबर आपके पास वीडियो में आ रहा है तो मुसप्पे वाट्सप है तो रेट के लिए जरूर डिसकस कर लीजिएगा और पहले विजिट करिए फ्लैट जरू समझ में आएगा कॉर्णर का फ्लैट Namaskar